नमस्ते, मेरा नाम है दिपका सेंग गोयल, यह मैसेज एक रिक्वेस्टिंग मैसेज है, स्पेशली तो डेली गोवर्मेंट और अर्विन केज विवाल जी, सर, मेरी ममी जो है, उनकी उमर 59 एर्ज है, और वो डेली में है, मेरे फादा के साथ में, और उनकी आज की जो रिपोर्ट आई है, वो पॉजिटिव आई है करोडा की, लेडी हारिंग हॉस्पिटल में उनका टेस्ट हुआ, कुछ चार से पांच दिन पहले, मगर रिपोर्ट जो है, उनको अभी तक हाथ में नहीं दी है, सिर्फ पापा को बोला कि उस रिपोर्ट की फोटोग्रेफ खीच के ले जाए, और उनके पास वाटसप भी नहीं है, हमारे हाथ में रिपोर्ट नहीं है, तो हम किसी हॉस्पिटल में भी उनको नहीं दिखा सक कि मम्मी की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आएगी क्योंकि मम्मी को सिर्फ फीवर था और टेस्ट नहीं आ रहा था किसी भी चीज का इसी वज़े से विदाव डॉक्टर की रिकूटनेशन हम ने जो हमका टेस्ट करवा दिया तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि हाव टू रियक्ट इसा लग रहा है कि इससे समय का पईया जो है उल्टा चलना शुरू हो गया तो अभी सर प्रॉब्लम यह है कि मेरी मम्मी जिस फैमली में रहती है मेरी जो जॉइन फैमली है पाहडगंज में आ रहा नगर में वो कुछ 45 लोग एक साथ रहते हैं जॉइन फैमली मे कई सारे लोग ममी के संपर्ख में आए हैं और ममी को भी कैसे हुआ है क्योंकि ममी तो घर में रहती है वो भी कुछ समझ नहीं आ रहा और रिपोर्ट हाथ में नहीं है उनका एक्सरे कैसे करवाएं सब यही बोल रहे हैं कि घर पे ही रहें घर पे अपना इलाज करें बगर रहने से हम उनका चेस्ट एक्सरे कैसे कराएंगे कैसे पता चलेगा कि उनकी हालत कैसी है उनको बहुत ज्यादा वीकनेस हो रही है उनको बहुत तकलीफ हो रही है इससे पहले वह कभी भी अपने आपको इतना कमजोर फील नहीं कि है हमें उनका तुरंत इलाज कराना बहु कहीं से कोई गाइडेंस नहीं मिल रही है और फ। वर। कि प्रती किये और की कि तो भीन temperatures दोक्टर वह्यारों दोगिल सब्सक्तिक पर है अ जब तक नहीं है डी हाडिंग्स में stellवери जब लेटि नहीं का बहूं हो सकता है अ hungry और 그 यह गर पर बिल्कुल भी सेफ नहीं है क्योंकि 45 लोगों की फैमिली है खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो बाकी सब लोग भी आप समझ रहे हैं कि बहुत जादा जो है खत्रे में आ जाएंगे और जॉइन फामिली का भी बहुत प्रेशर है सब लोग डरे हुए हैं तो प्लीज किसी भी तरह से उनको कॉंटाक करें अगर हमें कोई भी आप वह भी पॉंबे में है मैं अपनी सिस्टर का नंबर नहीं दे सकती विकाज वह मम्मी पापा की सभीवा करें कि वह फोन उठाए उसके पास अल्री बहुत जादा वह स्ट्रेस में है तो प्लीज हमें ब उनका कैसे टेस्ट होगा प्लीज प्लीज मेरे इस मेसिज को प्लीज सीरियस दे लीजिए ये मेरे पास एक आखरी आप्शन बचा था बहुत वक्त से कुछ चार से पांच घंटे मैंने सब सोर्सी लगा लिए सब कॉंटाक कर लिया अपर कुछ भी मगर कुछ भी समझ नही होप नहीं मिल रही है वो बिचारी घर पही है उनसे कुछ खाया नहीं जा रहा है तो प्लीज हेल्प अस थांक यू